प्रीव्यू शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप ये प्रीव्यूज पहली बार देख रहे हैं, जस्ट साइनेजेस का मतलब यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। अगर यहाँ टिक है, जैसे आप देख सकते हैं पिच के नीचे टिक है, इसका ये मतलब है कि जो पिच है वो प्लेयर को सूट करती है। क्रॉस है मतलब वहां पे खराब है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्रॉस मतलब उन, उस प्लेयर का स्पेसिफिक का फॉर्म खराब है। उसके अलावा यहाँ आपको दिख रहा है एक opportunity meter on the top right and risk meter on the bottom right. तो अपॉर्चुनिटी मीटर जितनी ज्यादा ज्यादा उतनी ज्यादा अच्छा, मतलब प्लेयर को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा इन द गेम. जैसे जायसवाल ओपनिंग करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा बढ़ जाती है, या अगर आप कोई ऑलराउंडर का प्लेयर कार्ड देखेंगे तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी ज्यादा होगी, एज लाइकली ज्यादा है कि वो ज्यादा खेलें। रिस्क मीटर एक मिक्स चीज है, बॉलर्स के लिए ज्यादा हो तो बेहतर एंड बैटर्स के लिए कम हो तो बेहतर, क्योंकि अगर बैटर कम रिस्क लेता है मतलब आपको ज्यादा फैंटेसी वैल्यू दे सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं विद जॉस बटलर। वाइल अगर ज्यादा रिस्क ले रहा है मतलब बाउंड्री बोनस पॉइंट्स की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, बट ये भी चांस है कि जल्दी आउट हो जाए। तो रिस्क मीटर जितना कम बेहतर फॉर द बैटर एंड जितना ज्यादा फॉर द बॉलर उतना बेहतर, क्योंकि अगर एग्रेसिव बॉलर है तो विकेट लेने के चांस ज्यादा। एंड रिस्क ड्रॉप का क्या मतलब है कि क्या सिचुएशन में आप इस बैटर को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है although can be cramped with balls close to the body, मतलब अगर कोई पेसर है सामने वाली टीम में जो उस तरीके की बॉलिंग करता है तो आप चांस ले सकते हैं उस स्पेसिफिक बैटर पे। तो ये हुए मतलब इन स्पेसिफिक चीजों का। एंड अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ।
हेलो एवरीवन, एक और फैंटेसी प्रीव्यू में मुकाबला इंडिया बनाम बांग्लादेश। ये सुपर एट्स का एक और मुकाबला है। अगर इंडिया ये गेम जीत गई तो ऑलमोस्ट इनटू द सेमीफाइनल्स, तो एक इंपॉर्टेंट मुकाबला काफी हमारे लिए एंड आपके लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला, क्योंकि एक बहुत बड़ा गिव है आपके लिए तैयार है ऑन MyMaster11. फ्री कॉन्टेस्ट है, 20,000 की पहली प्राइस। तो MyMaster11 हमारा Refer Code है FCP, जल्दी से जाके जुड़ जाइए। And now without wasting any further time चलते हैं आज के तो नॉर्थ साउंड एंटीगा में मुकाबला। ऑफ कोर्स हमारी विन प्रेडिक्शन इंडिया की तरफ। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इस गेम के साथ हम चले जाएंगे into the semifinals. And Exchange22 पे rupees hundred real cash on sign up. Ensure आप अभी के अभी साइन अप कर लें। ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड भी चल रहा है MyMaster11, जहां पे आप जैसे ज्यादा लीग ज्वाइन करते जाओगे आपकी रैंक इंप्रूव होती जाएगी। एंड FCP हमारा Refer Code, आपको कुछ एक्सक्लूसिव ऑफर्स भी मिल जाएंगे। सो सरप्राइजेस नहीं है कुछ ज्यादा, बट जल्दी से जाके साइन अप कर लीजिए। एंड नो लॉस लीग भी है on Exchange22, so don't miss out. अब चलते हैं टैक्टिकल कॉर्नर की तरफ। यहाँ पे रोहित एंड विराट होंगे सबसे इंपॉर्टेंट फॉर इंडिया। होपफुली उनका फॉर्म भी यहाँ पे वापस आ जाए, उनको इस गेम में खिलाया जाए, क्योंकि हर गेम में हमने देखा है कि at least one of the two left arm pace के सामने अटके हैं। So I will not be surprised कि वापस यहाँ पे शौर्य पहले गेम में शाहीन के सामने आउट हुए, सेकंड गेम में दोनों सौरभ नेत्रवाल के नेत्रवाल के सामने आउट हुए, and in the last one Rohit वापस फजल हक फरूकी के सामने आउट हुए। So I won't be surprise कि शौरीफुल को यहाँ पे मौका मिल जाए वापस।
उसके अलावा बांग्लादेश की बात की जाए तो ओपनिंग एक बहुत बड़ा कंसर्न, लिटन का फॉर्म बहुत ही खराब एंड तंजिद के एक और एक आध कैमियो का तो कुछ खास आया नहीं है। हृदय और मोहम्मदुल्लाह होंगे उनके लिए की, क्योंकि वहीं पे हमने देखी है उनसे अच्छी बैटिंग। उसके अलावा इंटरेस्टिंग पार्ट ये होगा कि इंडिया में कुछ लेफ्ट आर्म स्पिनर्स, वाइल सामने की तरफ है काफी लेफ्ट हैंडेड बैटर्स। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि हार्दिक का रोल में भी ज्यादा हो जाए इस मुकाबले में वापस इन टर्म्स ऑफ बॉलिंग। तो ये हुई टैक्टिकल कॉर्नर की बात। Ensure you join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, सब कुछ आपको वहीं पे दे देंगे, तो वहां पे जुड़ना मत भूलिएगा। एंड जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहीं से जुड़िए ताकि आप ओरिजिनल चैनल पे जुड़े और ना कोई फेक चैनल पर। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि ये कंटेंट और लोगों तक पहुंच पाए एंड बेल आइकन जरूर हिट करिए। अब चलते हैं आगे की तरफ एंड यहाँ पे है आपके पास वेदर रिपोर्ट जो क्लियर लग रही है इस गेम के लिए, तो एक पूरा मुकाबला यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए। Pitch Report की बात की जाए तो एक बैलेंस विकेट जिस जो अच्छी है बैटिंग के लिए, जब बैटर स्पेशली यहाँ पे सेट इन हो जाए, थोड़ी सी एक्स्ट्रा बाउंस है जब आप back of a length hit करते हो। अब ये किस टाइप के बॉलर्स को हेल्प करेगा, बुमराह को हेल्प करेगा, टस्किन अहमद को हेल्प करेगा एंड अगर सिराज खेलते हैं तो सिराज को हेल्प करेगा। उसके अलावा ब्रीज भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, तो when you are bowling into the breeze maybe ball थोड़ी सी अंदर जाए and when you are bowling away from the breeze तो उसी तरीके से बॉल वहां पे बाहर जाएगी। एंड जब आप ब्रीज के के साथ हिट करते हो तो बॉल ज्यादा जल्दी ट्रैवल भी होती है as a batter while you hitting into the breeze. तो मौका है ये भी बन जाता है कि बॉल का जो पेस है वो थोड़ा कैच ऑफ हो जाए एंड वहां पे कैच आ जाए फील्डर के पास एट द बाउंड्री. अब बात करते हैं लाइनअप्स की, तो एक ही चेंज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ दोनों साइड से। एक हो सकता है कि इंडिया एक लेफ्ट आर्म स्पिनर में भी कम कर दे बिकॉज वहां पे उनको लगेगा कि एक, एक वहां पे वो एक्स्ट्रा पेसर ले आए क्योंकि ओवर्स वहां पे शॉर्ट पड़ सकते हैं with two left arm spinners. Bangladesh की बात की जाए तो शोरीफुल में भी आ जाए इन प्लेस ऑफ तंजिम, या तो सौम्या सरकार भी ऊपर आ सकते हैं क्योंकि लिटन दास का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा, इवन वो अब लीड कर रहे हैं टीम को, बट लेट्स सी कि किसके स्लॉट में वहां पे खिलाया जाता है। तो चलते हैं टुवर्ड्स टीम इंडिया। यहाँ पे है Rohit Sharma to start the batting and of course इनके नंबर्स बहुत ही ज्यादा अच्छे, 38 की एवरेज वर्सेस बांग्लादेश। एंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस गेम में फाइनली इन दोनों का फॉर्म यहाँ पर आ जाए। विराट कोहली के भी नंबर्स बहुत अच्छे हैं, 96 की एवरेज। एंड इस टीम के सामने अगर फॉर्म में आ गए तो फिर वर्ल्ड कप के एंड तक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि दोनों में से एक तो बड़ी-बड़ी पारी खेल के जाएंगे। बट अगर इस गेम में इनका फॉर्म वापस नहीं आया इन दोनों प्लेयर्स का तो फिर कंसर्न्स रहेंगे क्योंकि आप अगला गेम ऑस्ट्रेलिया के सामने खेल रहे हैं and then you are straight into the semifinal. तो आई थिंक वाइल मुझे इतनी चिंता नहीं है कि इंडिया ये मैच जीते नहीं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि हम काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं तो कोई ना कोई हमें मैच जिता कर ले ही जाएगा। बट दोनों ओपनिंग बैटर्स का फॉर्म में आना यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे सीनियर प्रोज एंड होपफुली ये जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है बना रहे। ऋषभ पंत 3 मैचेस में सिर्फ 40 रन वर्सेस बांग्लादेश, बट जिस तरीके के फॉर्म में चल रहे हैं आप कतई नहीं छोड़ सकते हो, स्पेशली सामने वाले कीपर का फॉर्म तो बिल्कुल भी है ही नहीं। सो I think Rishabh Pant एक और important player, Surya Kumar Yadav versus Shakib Al Hasan एक बहुत ही बड़ा मैचअप। कितनी बार आउट किया है वो मैं आपको बताऊंगा मैचअप सेक्शन में, तो एंड तक वहां पे बने रहेगा। एंड इनके साथ हमने ये देखा कि लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने इनका मैचअप है, उसके अलावा ये सबको एकदम ताबड़तोड़ खेलते हैं। मेरे लिए एक good captaincy vice captaincy choice in this game. Shivam Dube अगर कोई होगा जो लेफ्ट आर्म स्पिनर्स को टैकल करने में यहाँ पे हेल्प करेगा, लेग स्पिनर को टैकल करने में हेल्प करेगा, वो होंगे शिवम दुबे। अब तक फॉर्म दिखा नहीं है, वर्सेस बांग्लादेश भी सिर्फ 10 रन मारे हैं बट 3 विकेट्स लिए हैं। मे बी एक आध ओवर भी कर जाए इस गेम में, who knows, but concerns तो है, फॉर्म इनके लिए खास रहा नहीं है। एंड अगर ये गेम में नहीं खेले, नहीं परफॉर्मेंस आई तो हो सकता है कि रिप्लेस किए जाए। हार्दिक पांड्या बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, 4 मैचेस में 51 रन, ज्यादा बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है, वो 4 के 4 मैचेस में बैटिंग की नहीं इन्होंने एंड 5 विकेट्स लिए हैं। वापस एक top captaincy vice captaincy choice मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस गेम में बॉलिंग रोल भी इनका इंप्रूव होगा। फिर है रविंद्र जडेजा, 4 मैच में सिर्फ 3 विकेट, सेकंड इनिंग्स में कुछ खास नहीं इन टी ट्वेंटीज, फॉर्म भी इनका कुछ खास नहीं, लास्ट गेम में भी पूरे ओवर नहीं किए, कुछ कैचेस लिए, बैटिंग से काफी अनएक्सपेक्टेड बेकार शॉट वहां पे खेला उन्होंने फजल हक फरूकी के सामने। सो अब तक मैं कहूंगा कि फॉर्म इनके लिए कंसर्न, बट अगर इन ये जो मैच है काफी आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अगर आप ये गेम को पकड़ के फॉर्म नहीं लाओगे वापस तो अगले गेम्स में और भी यहाँ पे मुश्किल आते आ सकती है। अक्षर पटेल एक मैच में कोई भी विकेट नहीं versus Bangladesh, not versus India, वहां पे वो एक एरर है। एंड ऑफ कोर्स एक ही मैच खेला है, so not too much to read into. Kuldeep Yadav नहीं खेले इस टीम के सामने, मैं कहूंगा अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं इनका रोल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि अगर chase decent half decent score भी रहा तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इंडिया आसानी से जीतेगी। वहां पे कुलदीप यादव मिडिल ओवर्स में जब बांग्लादेश चाहेगी एक्सेलरेट करने को, तब ये वहां पे रोक के रख सकते हैं, विकेट्स भी निकाल सकते हैं। मोहम्मद सिराज एक मैच में सिर्फ 1 विकेट, एंड मुझे याद है काफी रन खाए थे उस गेम में, I think 50 run खाए थे, बट खेलेंगे तो मेरी टीम में डेफिनेटली रहेंगे। यहाँ पे बैक ऑफ लेंथ बॉलर्स को थोड़ी मदद बिल्कुल मिलती है। अर्शदीप सिंह 2 मैच में 3 विकेट वर्सेस बांग्लादेश, अच्छा खासा रिकॉर्ड इनका भी, एंड एक और straight forward pick in this game. Jasprit Bumrah, इनके बारे में डिस्कस जितना कम किया जाए उतना अच्छा, नजर नहीं लगाना चाहता हूँ। एंड टीम में आपके होगा कि नहीं होगा, आपको जवाब ऑलरेडी पता है। अब चलते हैं बांग्लादेश की टीम की तरफ, एंड यहाँ पे है तंजिद हसन। मैं कुछ खास नहीं एक्सपेक्ट कर रहा इनसे, इवन तो मुझे याद है कि ओडीआई वर्ल्ड कप में बहुत अच्छी पारी वो खेल के गए थे वहां पे एट the start.
आई थिंक पुणे में था वो गेम मुझे, एंड वही गेम में हार्दिक भी इंजर हुए थे। सो होपफुली वो दो, ये दो चीजें इस गेम में ना हो, बट जिस तरीके के फॉर्म में बुमराह चल रहे हैं आई डोंट थिंक सो इनको लेट अवे करने देंगे। सौम्य सरकार में भी आ जाए इस गेम में, यू नेवर नो, क्योंकि आई थिंक बांग्लादेश को वो कुशन लगेगा of that pacer and of that opening attacking batter, क्योंकि ये काफी गेम्स खेल चुके हैं वर्सेस इंडिया। लिटन दास अच्छे, अच्छी पारियां खेली है प्रीवियसली वर्सेस इंडिया। अगर आप एक दो जीएल टीम में ऋषभ पंत पे चांस ले रहे हो वहां पे लिटन दास को ले लेना। उसके अलावा तो जिस तरीके का फॉर्म चल रहा है बहुत ही मुश्किल है कि आप इनको बेस टीम में फिट कर पाओ। Same for Najmul Hossain Shanto, last game में अच्छी पारी खेली अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, बट उसके अलावा 1 match 21 run versus India, so not too much to talk home about. Shakib Al Hasan अगर एक प्लेयर रहेंगे जो आपकी टीम में रहेंगे, जैसे लास्ट गेम में मेरे लिए राशिद खान थे, इस गेम में होंगे Shakib Al Hasan. 7 matches 75 run and 6 wickets, तो रिकॉर्ड इतना कुछ खास नहीं, बट ऐसे टाइप के प्लेयर हैं जो 15-20 रन मारेंगे, एक विकेट लेंगे एंड ड्रीम टीम में आ जाएंगे। एटलीस्ट मोस्ट दिनों पे ऐसा ही होता है। तौहीद हृदय बहुत ही अच्छे फॉर्म में ग्रैंड लीग्स में, अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग कर रही है तौहीद हृदय, मोहम्मदुल्लाह दोनों को आंखें बंद करके ग्रैंड लीग्स में बिल्कुल रोटेट करना, एटलीस्ट दोनों में से एक तो एक अच्छी पारी यहाँ पे खेल सकते हैं। मेहदी हसन नहीं खेले इंडिया के सामने, बहुत सारे राइट हैंडर्स हमारे साइड में, तो कितने ओवर्स करेंगे that will be uncertainty, specially क्योंकि जाकिर अली जो एक विकेट कीपर है उनके जगह पे उन्होंने स्लॉट लिया ऑस्ट्रेलियन गेम में, सो ज्यादा ओवर्स की उम्मीद में कर नहीं रहा। रिशाद हुसैन, इनका रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट रह सकता है, लेग स्पिनर है, इंडिया में जितने राइट हैंडर्स हैं वो हिसाब से इनका काम बन सकता है सेकंड बॉलिंग में, एंड फर्स्ट जब बैटिंग करेंगे तो बिल्कुल मैं इन्हें ट्राई करूंगा। मोहम्मदुल्लाह बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं ऑफ लेट एंड 2 विकेट्स लिए हैं वर्सेस इंडिया, 185 रन्स भी किए हैं पहले बैटिंग में, बिल्कुल रोटेट करूंगा इन्हें भी। Taskin Ahmed if he is bowling first, 4 match में 2 विकेट्स वर्सेस इंडिया, जिस टाइप की लेंथ डालते हैं अगर अपफ्रंट थोड़ी हेल्प रही तो वापस तकलीफें हो सकती है for the Indian openers, but, uh, past record कुछ खास नहीं रहा, सिर्फ 2 विकेट्स लिए हैं 4 मैचेस में। मुस्तफिजुर वापस बहुत ही खराब रिकॉर्ड, 9 मैच में सिर्फ 4 विकेट, वापस सिर्फ पहले बॉलिंग करते हुए मेरे लिए विकल्प बनेंगे क्योंकि मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा कि बांग्लादेश स्कोर डिफेंड कर जाए, एटलीस्ट उम्मीद तो वही है। तांजिम हसन शाकिब वापस पहले बॉलिंग करते हुए विकल्प, क्योंकि पेसर डेथ ओवर्स में डालेंगे तो विकेट्स की संभावना वहां पे हो सकती है। अब बनाते हैं हमारी आज की फैंटेसी टीम एंड फिर डिस्कस करेंगे options. So let's get straight into it. And यहाँ पे ऋषभ पंत पहले, पहले स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक, एंड जैसे हम करते हैं हमेशा जल्दी से स्किम थ्रू करेंगे सेक्शन में, एंड क्योंकि जो प्लेयर कार्ड्स थे वहाँ पे मैंने आपको डिटेल में समझा दिया कि कौन से प्लेयर्स क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे एंड किस सिनेरियो में किन्हें ड्रॉप कर सकते हो। तो सूर्य कुमार यादव, विराट कोहली, रोहित शर्मा तीनों होंगे straight forward pick. Surya Kumar Yadav काफी इंपॉर्टेंट, बट जो वो बड़ा सा मैचअप है वो फिर से यहाँ पे गेम में आएगा इनके लिए।
उसके अलावा allrounder section Hardik Pandya, Shakib Al Hasan and मेरे हिसाब से यहाँ पे अक्षर पटेल थोड़ी शार्प लाइंस डालते हैं, तो अभी के लिए मेरी टीम में एक जगह पा लेंगे। बॉलिंग सेक्शन में जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, ये तीन होंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक। सिराज अगर खेलते हैं तो मेरी टीम में आ जाएंगे, स्पेशली अगर लेफ्ट आर्म स्पिनर की जगह पे खेल रहे हैं। तो ये हो गए हमारे 10 पिक्स। अब आपका 11वां पिक कौन होगा, ये होगा based on the toss. If Bangladesh is batting first तो मैं चला जाऊंगा यहाँ पे विद रिशाद हुसैन। मुझे काफी अच्छे पिक लग रहे हैं, थोड़ी बिग हिटिंग भी कर सकते हैं, प्लस सेकंड बॉलिंग में अगर थोड़ी सी भी परचेज हुई ऑफ द ट्रैक तो वहां पे परेशान कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से एक अच्छी पिक बन सकते हैं। While if Bangladesh bowl first then one between Mustafizur और तंजिम। इवन दो फिज का रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं रहा, रिसेंटली आईपीएल खेल के आ रहे हैं, he will surely have some tricks up his sleeve and death में डालते हैं तो वहां पे आपको वैल्यू बिल्कुल मिल जाती है। तो अभी के लिए एज अ प्लेस होल्डर मैं यहाँ पे रिशाद हुसैन को फिट कर रहा हूँ, but of course based on toss conditions ये बिल्कुल बदल सकता है। कैप्टनसी पिक हार्दिक पांड्या पे हम विश्वास रखते हैं एंड हर गेम में या तो बैट से या तो बॉल से इन्होंने डिलीवर किया है, तो मैं उस बात को बदलना नहीं चाहूंगा। आई थिंक अच्छी पिक बनेंगे। एंड वाइस कैप्टनसी चॉइस हम बुमराह साहब पे भी भरोसा बनाते आ रहे हैं एंड वो भी बहुत अच्छा काम करते आ रहे हैं। So why spoiled what ain't broken, that is our combination for today. And free contest भी है लाइव, तो जल्दी से जाके कर लो join without wasting any further time. आपका लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में and at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram पे आपको मिलेगी फाइनल अपडेट। लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहीं से जाके जुड़ेगा। कोई भी प्राइम प्रो ऐसा कुछ हम नहीं चलाते ऑन Fantasy Cricket Pro, तो वो सब कुछ है fake. Remember to predict in the comments आपको क्या लगता है कि कितने रन मारेंगे शिवम दुबे। कुछ इंटरेस्टिंग Matchups इस मुकाबले में, स्काई आउट हुए हैं दो बार शाकिब अल हसन को, वाइल फिज काफी रन खाए हैं रोहित शर्मा के बैट से 183 की स्ट्राइक रेट से in 36 balls. So those will be two interesting matchups to watch out for. Low select dark horse picks in this game, Mahmudullah, Kuldeep is bowling second, Taskin Ahmed bowling first and high select drop is bomb. While Akshar मेरी बेस टीम में है, बट ग्रैंड लीग्स में बिल्कुल इन्हें रोटेट कर सकते हो क्योंकि जितने लेफ्ट हैंडर्स हैं इन बांग्लादेश, अगर कुछ भी रन खाएं पहले कुछ ओवर्स में तो हो सकता है कि उनका कोटा वहां पे कट किया जाए। उसके अलावा grand league captaincy vice captaincy choices, batting first and bowling second Kuldeep and Shakib होंगे important, batting second bowling first Rishabh Pant and दोनों सिनेरियोज में हार्दिक एंड बुमराह। ऑफ कोर्स यहाँ पे कोहली एंड रोहित को भी आप बना सकते हैं क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है and they both will be very hungry to come back into form, but just based on form ये यहाँ पे करंटली लिस्टेड नहीं है। तो यही था आज का लॉजिक, यही थे आज के कॉम्बिनेशंस। एंड बात करें Exchange22 की तो आप साइन अप कर सकते हैं एंड हम जल्दी से डिस्कस कर लेंगे कौन से पिक्स भी अवेलेबल है इस मुकाबले में।
तो पहले बात करेंगे इंडियन साइड ऑफ थिंग्स की, तो रोहित एंड विराट का फॉर्म थोड़ा लो रहा है, हेंस उनकी प्राइस भी थोड़ी सी लो गई है, बट आई थिंक रोहित यहाँ पे well priced. Hardik Pandya if is batting first and bowling second, I think 40 में बहुत अच्छी वैल्यू। बैटिंग फर्स्ट क्यों कहा मैंने, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग में ज्यादा लाइकली कि बैटिंग का भी मौका मिल जाएगा, हेंस आई थिंक वहां पे बहुत वेल प्राइस्ड। बुमराह के साथ प्रॉब्लम ये है कि आपको 3 आर मोर विकेट्स लगेंगे टू गेट प्रॉफिट। अब वो भी तो है इंसान, हर गेम में तीन-तीन विकेट नहीं लेकर जा सकते, so that will be a factor to keep in mind. Kuldeep Yadav bowling second एक अच्छी पिक बन सकता है। बात की जाए बांग्लादेश साइड ऑफ थिंग्स की, तो मुस्तफिजुर एंड तांजिम अगर पहले बॉलिंग करते हैं क्योंकि डेथ में डाल रहे हैं, आई थिंक आपको अच्छी वैल्यू देके जा सकते हैं। उसके अलावा कोई भी picks currently not catching my eye. अगर कोई भी और पिक्स होंगे तो मैं आपको डेफिनेटली बता दूंगा ऑन टेलीग्राम। आई होप आप सभी को ये प्रीव्यू पसंद आया हो। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। बेल आइकन जरूर हिट करिए and do like, comment, subscribe. And अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो बिल्कुल बताइए, कुछ नया देखना चाह रहे हो तो वो भी बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Do invest wisely and play carefully. See you all very very soon.